हेलो NEET एस्पिरेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग? क्या आपको मेरी प्यारी आवाज़ सुनाई दे रही है? यहाँ पे देखना, आज हमारे पास एक हाई यील्डिंग समरी है एक टॉपिक की, जो कि टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चैप्टर नंबर सेवन Evolution बेटा, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड छोटा सा टॉपिक है एंड मैं इसे आपको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन भी करूंगा। लगभग नियर अबाउट 25 मिनट्स के अंदर टॉपिक कवर हो जाएगा, मतलब इतना बड़ा टॉपिक 25 मिनट्स के अंदर पूरी एनसीईआरटी रिवाइज हो जाएगी। तो इसे एंड तक जरूर अटेंड करना, ठीक है। एंड देखना कि सबसे बढ़िया चीज़ होती है पेशेंस लेवल, स्टेबिलिटी, उसे मेंटेन करना। पर आज सबसे बढ़िया आपके साथ एक मैं अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ, देखना near about four to five days के बीच में, ठीक है, मैं जो हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है बेटा, ठीक है, मतलब स्टार्ट है अभी, जो अभी आज हम Evolution पढ़ने वाले हैं, तो इस तरह से सभी टॉपिक्स में आपको near about four to five days के बीच में कवर कर लूंगा। आपको लाइव अटेंड करने हैं, नियर अबाउट 25 से लेकर 30 मिनट्स का हर एक टॉपिक होता है, अच्छे से कवर हो जाएगा। एंड सबसे खास चीज़, आपके पास फिर बचते हैं 35 डेज, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से सुनना बेटा। उन 35 डेज के बीच में मैं आपको 15 number of full syllabus test solve करा के लेने वाला हूँ। बायोलॉजी में खुद से लूंगा, केमिस्ट्री और फिजिक्स के लिए एक तो मैं, नहीं तो मयूरी मैम, दोनों में से एक जन आपको इस क्वेश्चन की प्रैक्टिसिंग करा के ले लेगा बेटा, ठीक है। तो इसके लिए आपको सबसे बढ़िया चीज़ मेंटेन करनी है कौन सी, कि इन पूरे क्रैश कोर्स को अच्छे तरीके से देख लेना, रिवाइज कर लेना हमारे साथ। एक हाई यील्डिंग आपके लिए हाई यील्डिंग समरी बेटा सभी टॉपिक्स की, नियर अबाउट हर एक टॉपिक आधे घंटे के अंदर कवर होता है। टोटली एनसीईआरटी बेस्ड होने की वजह से आपका टाइम वेस्ट नहीं होने वाला है, ठीक है। एंड लास्ट के कुछ इंपॉर्टेंट दिन है बेटा आपके पास, near about 35 to 40 days, so आपका पूरा अच्छे तरीके से इंपॉर्टेंट तरीके का रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। तो चलेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये नोट्स क्यों इंपॉर्टेंट है। जिस भी, जिस भी रीजन पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो रीजन आपके एनसीईआरटी का इसके अंदर नोट्स के अंदर दिया है बेटा, ठीक है। तो जल्दी स्टार्ट करते बेटा। सबसे पहले हम एक चाचा जी के बारे में देखेंगे, लुइस पाश्चर चाचा बेटा, ठीक है। तो एक चीज देखना, लाइफ ओनली फ्रॉम लाइफ बेटा, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा था कि स्पॉन्टेनियस जनरेशन नहीं होती, उन्होंने एक फ्लास्क का एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। आपको एक मालूम है उन्होंने क्या किया था, क्लोज फ्लास्क को लिया था, उसके बीच में पहले से कोई लाइफ नहीं थी, इसकी वजह से नई लाइफ की फॉर्मेशन नहीं हुई। तो हमारे लुइस पाश्चर चचा ने कहा कि आपकी एक नई जिंदगी पुरानी वाली जिंदगी से आती है, बट उन्होंने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन उसके बारे में कुछ नहीं बताया था। उन्हें बस लगता था कि कोई जिंदा होगा तो उसके थ्रू एक नया ऑर्गेनिज्म बन सकता है, life only from the life. तो उन्होंने स्पॉन्टेनियस जनरेशन को नहीं कहा था, मतलब स्पॉन्टेनियस जनरेशन नहीं होता उसके थ्रू उन्होंने कहा था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है बेटा NEET के अंदर। फिर बाद में आपके एक नया चचा आते बेटा, ओपेरिन चचा, हल्डेन चचा ने केमिकल Evolution दिया था। किस चचा ने? ओपेरिन और हंडेल चचा ने, हेल्डन चचा ने केमिकल Evolution दिया था लाइफ का बेटा, ठीक है। कि आपकी जो लाइफ ओरिजिनेट होती है, जो कि आपकी सिंगल सेल ओरिजिनेट होती है, या तो जो भी सेल्यूलर स्ट्रक्चर ओरिजिनेट होते हैं वो आपके केमिकल्स के थ्रू होते हैं बेटा। There are the multiple chemicals हम आगे जाके देखने वाले थे। ये थ्योरी किसने दी थी बेटा? Theory was given by the Oparin as well as the Haldane चचा, रशिया इंग्लैंड, आपको पढ़ना है अच्छे से बेटा, ठीक है। और आपके जो मिलर चचा थे बेटा 1953 के अंदर उन्होंने एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दे दिया बेटा, इंपॉर्टेंट है देखना। आज का सेशन अगर अच्छे तरीके से इंपॉर्टेंटली अटेंड करोगे तो बहुत ज्यादा बेनिफिट हो सकता है। तो experimental proof was given by the Miller चचा in the 1953 and the theory of the chemical evolution was given by the Oparin as well as the Haldane चचा।
Theory was given by the Oparin as well as Haldane चचा and proved by the Miller चचा। यस वेरी गुड, यस आगे बढ़ना पसंद करेंगे मेरे दोस्तों, आगे बढ़ेंगे हम अच्छे तरीके से। अभी टाइमलाइन देख लो, ये आपकी एनसीईआरटी की टाइमलाइन में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। यूनिवर्स की फॉर्मेशन 20 बिलियन ईयर्स एगो हुई थी बेटा, ठीक है, 20 बिलियन ईयर्स एगो हुई थी। इसके लिए आपके पास एक सिंगल ह्यूज एक्सप्लोजन हो सकता है अर्थ की फॉर्मेशन के लिए वगैरह बेटा, यूनिवर्स की फॉर्मेशन के लिए आप अच्छे से याद कर सकते हो बेटा, ठीक है। हमारी जो अर्थ है बेटा, ठीक है, बिग बैंग थ्योरी वगैरह आपने पढ़ी होगी, 4.5 बिलियन ईयर्स एगो बनी थी बेटा। कब देखना, यूनिवर्स पूरा जो मिल्की वे गैलेक्सी एंड और सभी है बेटा यूनिवर्स, ठीक है, वो 20 बिलियन ईयर्स एगो बना था, 20 बी आई ए। एंड आपकी हमारी जो अर्थ है बेटा पृथ्वी, ठीक है, तो पृथ्वी बनी थी 4.5 billion years ago and life originate हुई 4 बिलियन ईयर्स एगो बेटा, ठीक है। मतलब क्या, अर्थ के फॉर्मेशन के बाद 500 मिलियन ईयर्स के बाद में फर्स्ट लाइफ ओरिजिनेट हुई। कैसे हुई थी बेटा, केमिकल Evolution हुआ था, ठीक है। इस चीज को अच्छे से याद करना, आपका वाटर एनवायरनमेंट था, लाइफ क्रिएट हो रही थी, ये सभी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। मैं फिर से एक्सप्लेन करता हूँ, आपका यूनिवर्स 20 बिलियन ईयर्स एगो, अर्थ 4.5 बिलियन ईयर्स एगो, आपकी लाइफ सबसे पहले लाइफ मतलब जिंदगी 4 बिलियन ईयर्स एगो आई थी। नॉन सेल्यूलर फॉर्म सबसे पहले 3 बिलियन ईयर्स एगो आया था बेटा। नॉन सेल्यूलर मतलब उसके पास कोई नॉन सेल्यूलर स्ट्रक्चर नहीं था, सेल्यूलर स्ट्रक्चर नहीं था उसके पास, बेसिक क्रिस्टलाइन फॉर्म हो सकते हैं, जैसे कि वायरस है बेटा, जैसे कि वायरस है। मैं बस आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं नहीं कह रहा कि वो उस समय में ओरिजिनेट हुए थे, बस नॉन सेल्यूलर स्ट्रक्चर था। एंड प्रॉपर सेल्यूलर स्ट्रक्चर जो कि हमारे बीच में दिखता है, प्रोकैरियोटिक हो सकता है, यूकैरियोटिक हो सकता है बेटा, वो 2 बिलियन ईयर्स एगो आपका प्रोड्यूस हुआ था, ठीक है। तो इसे अच्छे से याद कर लेना, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ जाते हैं। इनवर्टिब्रेट्स बेटा, ठीक है, आपको मालूम था इनवर्टिब्रेट्स कैसे होते थे, बहुत ज्यादा डोमिनेंट हुआ करते थे पहले आपके 500 मिलियन ईयर्स में, मतलब देखा बेटा इसके अंदर आपका हाफ बिलियन होता है, ठीक है, हाफ बिलियन ईयर्स एगो मतलब क्या, 500 मिलियन ईयर्स एगो बेटा। Jawless fishes, fin fish 350 million years ago बेटा। एंड आपकी जो सी वीड थी बेटा, ठीक है, सी वीड, ठीक है, वो आपकी 320 मिलियन ईयर्स एगो हुई थी। सभी के सभी टाइमलाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आई होप कि आपको याद होगी बेटा, ठीक है। आपको मैं अगर नींद से भी उठाऊँगा और पूछूँगा कि सी वीड कब आई थी, तो 320 मिलियन से आएगा को। जॉलेस फिशेज या तो फिन फिशेज 350 मिलियन से आएगा बेटा, ठीक है। आपके invertebrates 500 million years ago, cellular form 2 billion, non cellular 3 billion, as well as the life originate हुई थी 4 बिलियन, यूनिवर्स 20 बिलियन years ago, and earth was develop और the evolution you can say 4.5 billion years ago, ठीक है बेटा। इसके अंदर देखना फर्स्ट ऑर्गेनिज्म जो कि इन्वेड किया था लैंड, ठीक है, हमारे धरती माता पर सबसे पहले इन्वेड करने वाले प्लांट्स थे बेटा, ठीक है। सबसे पहले प्लांट थे, फिर बाद में डोमिनेंट हो गए एंड फिर बाद में अदर ऑर्गेनिजम्स हमारे धरती माता मतलब लैंड पर आना स्टार्ट हो गए बेटा, ठीक है। सिलिकांत जो कि साउथ अफ्रीका में पाया जाता था बेटा, ठीक है, पाया गया था, जो कि लोब फिन शो करता है बेटा, जो कि फर्स्ट एम्फीबियन था जो कि रेप्टाइल की तरह दिखाई देता था, ठीक है, मतलब क्या एंसेस्ट्रल प्रूफ इसके अंदर आपको दिखाई देगा। इखाइथोसोरस जो बेटा, ठीक है, इखाइथोसोरस आपके एनसीईआरटी के अंदर दिया है, आपके फिश और रेप्टाइल के बीच में एक लिंक प्रोड्यूस करता है बेटा Evolution के through. So coelacanth South Africa lobe fins की तरह, जो कि अभी एग्जिस्ट नहीं करते, फर्स्ट एम्फीबियंस थे जो कि रेप्टाइल्स की तरह थे बेटा। इखाइथोसोर जो थे बेटा, ठीक है, जो कि लिंक थी आपके fishes as well as the reptiles के बीच में, ठीक है। ट्राई ट्रायनोसोरस आपका जो रेक्स था बेटा, ठीक है, क्या था, एक डायनासोर था जिसकी हाइट ट्वेंटी फीट तक बेटा, ठीक है, एक लॉन्ग डैगर वगैरह हुआ करता था। तो आपके जो बेटा, आपको ये सभी चीजें अच्छे से मैं पढ़ा दूंगा आगे जाके। आपके जो डायनासोर्स थे, ठीक है, आपको जुरासिक पार्क वगैरह सभी चीजें मालूम है, ठीक है, तो उसके अंदर ट्रायनोसोरस रेक्स था, वो सबसे बड़ा था, उसकी हाइट लगभग ट्वेंटी फीट थी, मतलब बहुत बड़ा हुआ करता था, ठीक है बेटा, आपके ट्रक के ट्रक की हाइट का बेटा, ठीक है। फिर बाद में फर्स्ट मैमल्स आपके श्रीव्स लाइक थे बेटा, छोटे हाथ छोटे पैर वगैरह, ठीक है, श्रीव लाइक एनिमल्स थे। सी वॉल्व राइट बेटा, इससे हम जेनेटिक ड्रिफ्ट कहते हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था प्रीवियस ईयर के अंदर। देखना यार, मैं थोड़ा सा भगा रहा हूँ, भगा रहा हूँ मतलब क्या बेटा, एक प्रॉपर तरीके से ले जा रहा हूँ। उसका रीजन है क्योंकि आपको अभी फास्टली रिवाइज करना पड़ेगा, NEET बहुत ज्यादा नजदीक आ रही है बेटा, ठीक है। एंड इसी लेक्चर को बार बार देखा करो ताकि आपकी रिवीजन बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाए। फिर बाद में हमारे लमार्क चाचा बेटा, ठीक है, लमार्क चाचा मतलब गर्दन की तरफ हाथ रखना बेटा, ठीक है। सो गर्दन के ऊपर हाथ रख के आपको लमार्क चाचा को याद करना है। सो उन्होंने कहा था कि जिराफ के जो लॉन्ग नेक है बेटा, ठीक है, वो क्यों थे बेटा, क्योंकि उन्हें टॉल ट्रीज तक पहुंचना था, वो ऐसे इवॉल्व होते गए, इवॉल्व होते गए, उनकी गर्दन बड़ी होती गई। इसे मैं आगे जाके भी डिस्कस करने वाले मेरे दोस्तों, ठीक है। तो अब देखना हमें ओरिजिन पढ़ना है, origin of life you can say, ठीक है बेटा। तो सबसे खास चीज, there was no atmosphere on the early earth, and जो खास करके सिचुएशन थी बेटा, वो सभी सिचुएशंस रिड्यूसिंग टाइप की थे बेटा, ठीक है। आपको मालूम है बेटा, ठीक है, दो टाइप ऑफ द रिएक्शंस हो सकती हैं, reductional type of the and the oxidational type of the, ठीक है। ऑक्सीडेशन के अंदर कोई भी चीज घटती है, रिडक्शन के अंदर कोई भी चीज बनती है। तो early atmosphere was the reducing atmosphere due to which life get originated बेटा, ठीक है। Different kind of the material reduction से बने, लाइफ ओरिजिनेट हुई, अमाइनो एसिड्स बने होंगे, आपकी प्रिकर्सर्स बने होंगे, इसकी वजह से एक सेल्यूलर स्ट्रक्चर बना, non cellular structure, cellular structure, फिर बाद में ऑर्गेनिजम्स बने बेटा। अभी के एनवायरनमेंट में ऑक्सीडाइजिंग एनवायरनमेंट होने की वजह से नई ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन नहीं हो सकती, ठीक है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन होगा कि भैया उस जमाने में तो नए ऑर्गेनिज्म बनते थे, अभी क्यों नहीं बनते, क्योंकि अभी का एनवायरनमेंट ऑक्सीडाइजिंग है, उस समय में रिड्यूसिंग हुआ करता था, उस जमाने में वार्म हुआ करता था बेटा, ठीक है। मतलब क्या, वाटर एच टू बेटा, हमारा फर्स्ट लाइफ ओरिजिनेट हुआ था एच टू की कंडीशंस के अंदर, एच टू हुआ करता था, रिड्यूसिंग था, अमोनिया था बेटा एन एच थ्री वगैरह, मीथेन था सी एच फोर, तो ये सभी चीजें आपकी रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट को डिनोट करती है। तो देखना कैसे हुआ करता था, वाटर के ऊपर यूवी राइज आके मिलते थे बेटा, ठीक है, और यहाँ पर आपका एच टू और ओ टू आपका अलग से सेपरेट होता था, एच टू आपका वगैरह मतलब ये इवॉल्व हो जाते थे बेटा, एक दूसरे के साथ नए मिलके एक नए कंपाउंड की फॉर्मेशन करते थे। फिर बाद में सबसे खास चीज आपको याद करनी है बेटा, मिलर का एक्सपेरिमेंट, ठीक है। मिलर का एक्सपेरिमेंट कब किया गया था, कब किया गया था? वेरी गुड, यस, 1953 के अंदर बेटा, ठीक है। तो मिलर के एक्सपेरिमेंट ने किसे प्रूव करके दिखा दिया? ओपेरिन और हेल्डेन चचा की थ्योरी को। तो उन्होंने 800 डिग्री सेल्सियस यूज किया था, क्योंकि पहले भी रिडक्शन जब भी, मतलब उस जमाने में बेटा, ठीक है, 4 बिलियन ईयर्स एगो जब भी आपका Evolution हुआ था, केमिकल Evolution, तब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ज़्यादा था, क्योंकि उसका रीज़न है कि हमारी जो दुनिया थी बेटा, अर्थ एक तपता हुआ गोला था, तो धीरे धीरे से वो थोड़ा सा ठंडा हो जाता था, इसकी वजह से 800 डिग्री सेल्सियस था। मीथेन था, अमोनिया था और हाइड्रोजन था, उसका ratio two is to one is to two था बेटा, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन वैसे तो नहीं पूछा जाएगा, पर स्टिल आप याद कर सकते हो बेटा, ठीक है। एंड सबसे खास चीज की आपके मिलर चचा के एक्सपेरिमेंट से हमें अमाइनो एसिड्स मिले थे बेटा, ठीक है। एंड बाकी साइंटिस्ट को बाकी की चीजें भी मिल गई थी, बट मिलर चचा को आपके अमाइनो एसिड्स मिले थे, ठीक है। इस चीज को अच्छे से याद करना। मिलर चचा को क्या मिले थे बेटा? मिलर चचा को अमाइनो एसिड्स। अमाइनो एसिड्स क्या होते हैं? क्या होता है अमाइनो एसिड्स? ठीक है, यस, एसेंशियल नॉन एसेंशियल हमने पढ़ा था बेटा, जिसके थ्रू आपके प्रोटीन्स की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आपको ट्रांसलेशन के अंदर वगैरह दिखाई देगी, हम इसे जेनेटिक्स के अंदर अलग से पढ़ने वाले बेटा। तो अब आपको एक फिगर देखनी है, फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। Figure point seven point one, page number one twenty eight, NCERT twelfth, ठीक है। एनसीईआरटी अपने जल्दी से हाथ में उठा लो। तो अब देखना कि आपको देखना है कंडेंसर ट्रैप देखना है बेटा, ठीक है। वैक्यूम पंप कहाँ पर है, ये सभी चीजें डायग्राम के अंदर देख लो जल्दी से। तब तक मैं थोड़ा सा पिंक पिंक करता हूँ बेटा, ठीक है, देख लो जल्दी से। वैक्यूम टैप कहाँ पर है बेटा, कंडेंसर कहाँ है, वैक्यूम पंप वगैरह सभी चीजें देख लिया, ठीक है, वेरी गुड। अभी आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों, नहीं देखा तो थोड़ा सा पॉज भी कर सकते हो, ठीक है। तो Evolution देखना, डार्विन चचा थे बेटा, ठीक है, वो एच एम एस बीगल नाम की उनके पास एक शिप थी, उसके थ्रू उन्होंने नेचुरल सिलेक्शन प्रोसीजर को ओरिजिनेशन दिया था, या तो थ्योरी दी थी बेटा, ठीक है। हम आगे जाके बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे। नेचुरल थ्योरी दी थी हमारे Charles Darwin H M S Beagle through through ये घुमा करते थे, फिरा करते थे, कुछ काम धंधा नहीं था, बट निकाली शिप घूमे, निकाली शिप घूमे बेटा, ऐसा नहीं था। बहुत ज़्यादा हेल्पफुल उन्होंने आपकी रिसर्चेस दी बेटा, ठीक है। Alfred Wallace as well as the ये चचा थे बेटा आपके मलय आर्किपेलागो, जो कि उन्होंने भी सेम स्टेटमेंट दिए थे बेटा, ठीक है। इस चीज को अच्छे से याद करना बेटा, ठीक है। डार्विन चचा के साथ में अल्फ्रेड वैलेस चचा थे जो कि मलय आर्किपेलागो आपकी आइलैंड पर थे बेटा, उन्होंने भी सेम टाइप की रिसर्चेस दी थी बेटा, ठीक है। इसके ऊपर एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, two key concepts of the Darwinian evolution कौन से थे बेटा? सबसे खास चीज, सबसे खास चीज एक तो ब्रांचिंग डिसेंट, दूसरा नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। So these are the two key concepts of the Darwinian evolution. इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है एंड ये सभी का सभी कंटेंट आपकी एनसीईआरटी के अंदर का है बेटा, यहाँ पर एक भी चीज एनसीईआरटी के बाहर की नहीं है। थॉमस मैल्थस, ठीक है, उन्होंने आपके पॉपुलेशन के ऊपर एक स्टेटमेंट कहा था, ठीक है। पॉपुलेशन स्टेबल होती है साइज के एक्सपेक्ट में, सीजनल फ्लक्चुएशंस पाए जाते हैं बेटा, मतलब क्या सीजनल के थ्रू ऊपर नीचे हो सकता है बेटा, आपकी पॉपुलेशन नॉर्मली स्टेबल भी हो सकती है उसकी साइज बेटा, ठीक है। तो आपके थॉमस मैल्थस ने कहा था, ठीक है। अब यहाँ पर देखना बेटा, होमोलॉजी देखना है हमें, ठीक है, और एनालॉजी देखना है। बहुत इंपॉर्टेंट सी चीजें मैं रेड आपका यहाँ पर हाईलाइटर यूज करता हूँ बेटा, ठीक है।
इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ जाता है बेटा, ठीक है। होमोलॉजी मतलब क्या बेटा, ओरिजिन सेम है। ओरिजिन सेम मतलब क्या बेटा कि हाथ की उंगलियां बनी है तो एक पर्टिकुलर ओरिजिन से बनी होगी, ठीक है। ये सभी चीज़ें किसी पर्टिकुलर चीज़ से बनी होगी, ठीक है। तो ओरिजिन सेम है बट फंक्शन डिफरेंट है, मतलब क्या बेटा होमोलॉजी आपका होने वाला है। Function is the different but yes origin is the same. Analogy के अंदर डिफरेंट ओरिजिन है बट यहाँ पर सेम फंक्शन है बेटा, ठीक है। तो जस्ट इमेजिन कि क्या है बेटा, ठीक है, आप और मैं हूँ तो हमारे अंदर हाथों का ओरिजिन सेम है बट फंक्शन डिफरेंट है। मैं लिखता हूँ, आप पत्थर फोड़ते हो बेटा, ठीक है, तो फंक्शन डिफरेंट है, बस एग्जाम्पल के लिए बता रहे, ठीक है, बट ओरिजिन सेम है। तो यहाँ पर हम होमोलॉजी दिखा रहे हैं बेटा। यहाँ पर एक सबसे खास चीज देखना कि आप भी पत्थर फोड़ते हो, मैं भी पत्थर फोड़ते हो, बट ओरिजिन डिफरेंट है, मतलब एनालॉजी हो जाएगा। मैंने बहुत सिली तरीके से समझा दिया but still you can understand, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा तरीके से अच्छे तरीके से इसे रिवाइज करें बेटा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, डाइवर्जेंट Evolution होता है आपका होमोलॉजी मतलब बेटा, ठीक है। यहाँ पर देखना कि ये जो होता है आपके कॉमन एंसेस्टर्स को शो करता है। कॉन्वर्जेंट Evolution जो होता है बेटा वो आपका क्या होने वाला था, एनालॉगस स्ट्रक्चर्स होता है जो कि आपके कॉमन एंसेस्टर्स को शो नहीं करता। इसके एग्जाम्पल है thorns of bougainvillea and the tendrils of cucurbita, ठीक है। एक्चुअली देखना thorns of bougainvillea as well as the tendrils of cucurbita are the modified structures of the stem, ठीक है। They are, they have the same origin, axillary buds are the same original structures, but they function, their function is the different, ठीक है। सो थॉर्न्स का फंक्शन अलग था बेटा, आपके टेंड्रिल्स का फंक्शन अलग था, बट ओरिजिन सेम था। बट स्टिल देखा पर एक इंपॉर्टेंट चीज देखना, wings of butterfly as well as the bat, ठीक है, इन दोनों का ओरिजिन डिफरेंट है बट फंक्शन सेम है, दोनों भी उड़ने के लिए हेल्प करते हैं बेटा। इस तरह से ये भी एग्जांपल से आप याद कर सकते हो, ठीक है, ये भी याद कर सकते हो, ये भी याद कर सकते हो। ये तीनों के तीनों एग्जाम्पल्स याद करने की जरूरत है, इसके बाहर के एग्जाम्पल्स आने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है बेटा। इसके बाहर के एग्जाम्पल्स खास करके नहीं आएंगे, बट इतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। लाइकेंस के बारे में एक चीज़ अच्छे से याद करना, क्योंकि आपकी इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन इंडिकेटर्स होते हैं, खास करके एस ओ टू के रीजन में ग्रो नहीं करते बेटा, ठीक है। जहां पर भी आपका सल्फर डाइऑक्साइड वगैरह होता है, हाईली पोल्यूटेड आपकी सिटीज़ वगैरह होती है, हाईली पोल्यूटेड कोई भी अगर आपका एरिया है वहाँ पर लाइकेंस ग्रो नहीं करते, ठीक है, क्योंकि वो पॉल्यूटेड एरियाज के पास नहीं पाए जाते मेरे दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर हाईलाइटर चेंज करेंगे थोड़ा सा, आगे बढ़ेंगे क्या, यस बेटा, ठीक है। तो मैं अभी देखना है एडेप्टेटिव रेडिएशन मतलब क्या होता है। सबसे खास चीज एडेप्टेटिव रेडिएशन के दो एग्जाम्पल्स अच्छे से याद करना, finches as well as the marsupials. अभी मेरे साथ याद करो, ये क्वेश्चन NEET में आएगा, ये क्वेश्चन NEET हज़ार टू NEET हज़ार दो हज़ार बाईस के अंदर आएगा या तो तेईस के अंदर तो जरूर आएगा बेटा। एडेप्टेटिव रेडिएशन आपके डार्विन के फिंचेस या तो आपके मार्सुपियल्स बेटा, ठीक है। तो और देखना कि एडेप्टेटिव रेडिएशन क्या होता है, ठीक है। मेरी थोड़ी सी जबान फिसल रही है, थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लेना। एक स्पेसीज जो कि एडेप्ट करती है, ठीक है, और डिफरेंट स्पेसीज के अंदर कन्वर्ट होकर रेडिएट करती है। मतलब क्या देखना, जस्ट इमेजिन एक पर्टिकुलर एरिया है, यह एक स्पेसीज डिफरेंट फॉर्म में आपकी रेडिएट हो गई, ठीक है, मतलब इवॉल्व हो गई, एंड फिर से यहाँ से उड़ के आपके नए एरिया के अंदर चली गई, ठीक है, इसे हम कहेंगे बेटा एडेप्टेटिव रेडिएशन। तो फिंचेस थे बेटा ओरिजिनल बेटा आपके सीड खाया करते थे, फिर बाद में इंसेक्ट खाने लगे एंड वेजिटेरियन फिंचेस बन गए बेटा, ठीक है। तो सबसे खास चीज देखना यार, सबसे खास चीज, सबसे पहले सीड खाया करते थे, फिर बाद में इंसेक्ट को खाना लगे। एंड आपके जो मार्सुपियल्स थे बेटा, जो कि ऑस्ट्रेलिया के थे, जो कि आपने यस बेटा कंटिनेंटल ड्रिफ्ट वगैरह देखी थी, वो भी आपके इसके अंदर ही आने वाले मेरे दोस्तों, ठीक है, very good, yes very good, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों, यहाँ पर आपको फिगर देखनी है 7.6 एज वेल एज द 7.7, जो कि आपके पेज नंबर 133, 134 NCERT के 12 पर होने वाले बेटा, ठीक है, जल्दी से देख लेना, ठीक है। यस गुड मॉर्निंग, आ जाऊँ, यस भैया गुड मॉर्निंग, कैसा है? यहाँ पर आपके पास तो रात दिख रही है, ठीक है। नहीं बेटा मैं इस लेक्चर को ना सुबह के 5 बजे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है, आई एम जस्ट किडिंग, अभी रात के 9 बजे है, अभी रिकॉर्ड करके आपका प्रीमियर कर दूंगा, ठीक है। तो आपको लाइव की तरह हो जाएगा, मैं आपकी कमेंट्स पढ़ता हूँ, सभी चीज़ें मैं आपको जो क्वेश्चन पूछता हूँ उनके आंसर्स में लाइव देखता हूँ। तो जो भी मैं क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ ना बेटा, तो उसके आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर किया करो, मैं आपके सभी मैसेजेस लाइव चैट के अंदर देखता हूँ। एंड हो सके तो इस लेक्चर को लाइव ही अटेंड किया करो, एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको सभी अपडेट्स मिल जाएंगे। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, आपको सभी अपडेट्स मिल जाएंगे, ठीक है। सो ह्यूगो देवाराइस बेटा, यहाँ पर आधा नाम दिया है ह्यूगो देवराइस बेटा, ठीक है। इन्होंने स्टडी की थी आपकी इवनिंग प्राइम रोज बेटा, ठीक है, इसका दूसरा नाम फाइंड आउट करना है, ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है, लमार्क वगैरह, ठीक है, यस ओके। तो देखना कि उन्होंने म्यूटेशंस के बारे में स्टडी किया था, बट खास करके उनके म्यूटेशंस म्यूटेशंस नहीं थे, उनकी म्यूटेशन साल्टेशन वाले म्यूटेशन थे बेटा, ठीक है। तो सबसे खास चीज़, what is the meaning of saltation, a single step large mutation, ठीक है। तो large difference coming suddenly is called as the saltation. So उन्होंने बात की थी सॉल्टेशन थ्योरी के ऊपर, Hugo de Vries evening primrose. So उनका और आपके जो डार्विन चचा थे, उन दोनों का रिसर्च एकदम ऑपोजिट था। म्यूटेशंस की वजह से Evolution होता है, ह्यूगो दे वराइस कहते थे बेटा, और माइनर वेरिएशंस की वजह से Evolution होता था, हमारे डार्विन चचा कहते थे। म्यूटेशंस रैंडम और डायरेक्शनल लेस होते हैं, ह्यूगो दे वराइस चचा कहते थे। डार्विन चचा कहते थे कि माइनर वेरिएशंस होते हैं, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर जाएंगे, ह्यूगो दे वराइस डायरेक्शनल लेस कहते थे। इन्होंने साल्टेशन कहा था, single step large mutation is called as the saltation, and the Darwin Darwin evolution was the very gradual evolution, ठीक है। सो इसे अच्छे से याद कर लेना, हमें यहाँ बस यहाँ तक देखना है बेटा, ठीक है। इसके बाद आगे बस गुड क्वेश्चन है, गुड क्वेश्चन हम सॉल्व नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर बहुत लिमिटेड कंटेंट दिया है बेटा, ठीक है। तो हमें बस यहाँ तक देखना है, बहुत जल्दी कवर हो जाएगा, within five minutes we are going to cover. So please stay for this session, this session could be change your life. And yes, it gonna be very important for you, ठीक है। सो आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों, हमें पढ़ना है अभी हार्डी वाइनबर्ग का प्रिंसिपल। तो प्रिंसिपल का इक्वेशन है पी प्लस क्यू का स्क्वायर इक्वल्स टू वन। मतलब बेटा अगर इसे हम इक्वेशन को फुल फॉर्म में निकाल लेंगे तो P square plus two P Q plus Q square equals to one अगर पॉपुलेशन इक्विलिब्रियम के अंदर है तो इस चीज़ को अच्छे से हाईलाइट करना बेटा, ठीक है। अगर पॉपुलेशन इक्विलिब्रियम में है तो अभी यही आपका फॉलो होगा। अगर कोई आपके जो आपके फाइव होते, फाइव फैक्टर्स जो कि आपके अफेक्ट करेंगे इक्विलिब्रियम को, अगर वो यहाँ पर लागू पड़ते तो हार्डी वाइनबर्ग का प्रिंसिपल चेंज होने वाला था बेटा, ठीक है। तो पी डोमिनेंट एलील होता है, क्यू आपका रिसेसिव होता है, पी स्क्वायर होमोजाइगस डोमिनेंट होता है, टू पी क्यू हेटेरोजाइगस होता है, क्यू स्क्वायर आपका होमोजाइगस होता है। हमने बचपन में पढ़ा था, हम अभी बस रिवाइज करें One Shot, तो रिवीजन के अंदर इससे ज़्यादा डीपली नहीं जाएंगे बेटा, ठीक है। पांच फैक्टर होते हैं जो कि अफेक्ट करेंगे इक्विलिब्रियम। हार्डी वाइनबर्ग का आपका जो इक्विलिब्रियम होता है बेटा उसे अफेक्ट करने वाले फाइव जन होते हैं। तो जीन माइग्रेशन या तो फ्लो, नॉर्मल जो होता है बेटा माइग्रेशन, ठीक है, और फ्लो में डिफरेंस क्या होता है, अगर माइनर डायरेक्शन में करेगा तो माइग्रेशन और ज़्यादा हो जाएगा तो फ्लो हो जाएगा बेटा। जेनेटिक ड्रिफ्ट स्मॉल पॉपुलेशन के अंदर ज़्यादा हो जाएगी। म्यूटेशंस, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, यहाँ पर आपका sexual reproduction important role play कर सकता है, as well as the natural selection. अगर नेचर किसी पर्टिकुलर सिलेक्ट कर रहा है तो ऐसे पांच इक्विलिब्रियम है बेटा, पांच ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इस इक्विलिब्रियम को अफेक्ट करते हैं बेटा, ठीक है। जेनेटिक फ्लो या तो migration, genetic drift, mutation, genetic recombination और आपके नेचुरल सिलेक्शन। इसे किसी भी कंडीशन में याद करना पड़ेगा, क्वेश्चन आ सकता है बेटा, ठीक है, अच्छे से याद कर लेना, ठीक है, अच्छे से याद कर लो, question could come for this particular thing, ठीक है। अभी आगे बढ़ेंगे मेरे दोस्तों, Evolution पढ़ना है हमें खुद का, ठीक है, Evolution ऑफ मैन पढ़ना है। तो इसको निम्निक बेटा ऑर्डर पी ड्रा हेंस बेटा, ठीक है, इस चीज को अच्छे से याद करना। See underlined letters in the table, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे खास चीज यहाँ पर आपको पूरा ध्यान यहाँ पर रखना है। सबसे पहले ड्रायोपिथेकस रामापिथेकस पंद्रह मिलियन ईयर्स आगो बेटा, ठीक है, थे, मैन लाइक था, ठीक है, ये आपका एप लाइक था। ड्रायोपिथेकस आपका एप लाइक था, रामापिथेकस आपका मैन लाइक था। फर्स्ट इरेक्ट स्पेसीज आपकी रामापिथेकस होने वाली थी। उसके बाद आया आपकी ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो कि आपके थ्री फोर मिलियन ईयर्स आगो आए थे, फ्रूट खाया करते थे, हंट क्या करते थे स्टोन के साथ, ईस्टर्न अफ्रीका में अरोज हुए थे बेटा। देखना कितना अच्छा ग्राफ है आपके पास, ठीक है। होमोनिड थे बेटा, होमो हैबिलिस रिक्वायर नहीं बेटा, ठीक है। ब्रेन कैपेसिटी 600 टू 800 सीसी है, मीट नहीं खाया करते थे। होमो इरेक्टस 1.5 मिलियन ईयर्स आएगा बेटा, ब्रेन कैपेसिटी 900 सीसी थी, मीट खाया करते थे। जावा के अंदर आपको दिखाई दिए थे 1891 के अंदर, ठीक है, इसके सभी चीज़ें। पेकिंग मैन हुआ करता था बेटा, ठीक है ये। एंड इसी तरह से आपको और भी चीज़ें अच्छे से याद करने बेटा। निएंडरथल मैन जो कि ब्रेन कैपेसिटी 400 सीसी, क्लॉस पहना करता था, बरीड डेड किया करता था, ठीक है। सो 0.1 टू 0.4 मिलियन ईयर्स आगो। होमोसेपियंस 75 years, uh, 75,000 to 10,000 years जो कि आइस एज में था बेटा। इसके ऊपर एक मूवी भी निकली, ठीक है।
आपने देखी होगी हॉलीवुड की मूवी आइस एज नाम की, जो कि अफ्रीका में ओरिजिनेट हुए थे। Fossils of man Ethiopia as well as the Tanzania के अंदर पाए गए थे। केव आर्ट आपके 18,000 ईयर्स एगो था बेटा, और एग्रीकल्चर आपका 10,000 ईयर्स एगो हुआ करता था, ठीक है। इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से याद करना बेटा। एंड इस तरह से आपको एक टिप भी दी है, it's annoying but go through those big diagrams of family trees in the chapter from the NCERT text book, specially dinosaur family tree बेटा, ठीक है। तो एनोइंग है बेटा इस डायनासोर की फैमिली ट्री, बट उसे एक बार जाके देख लो। इस चीज़ को अच्छे से याद कर लेना मेरे साथ। यहाँ तक हमारा टॉपिक कवर हो चुका है, इसके आगे कुछ गुड क्वेश्चंस है, but I don't found this questions are the good questions, so we are not going to solve this questions. So एक चीज़ आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, रुको एक मिनट, एक मिनट रुकना बेटा, ठीक है। तो आप देखना, हम बहुत जल्दी हमारा One Shot का सीरीज कंप्लीट कर लेंगे बेटा, ठीक है, One Shot का सीरीज, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बस इस Playlist को फॉलो कर लो, लिविंग वर्ल्ड से लेकर आपको आपके इकोलॉजी तक सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे, सभी वन शॉट्स मिल जाएंगे। हर एक टॉपिक लगभग हमारा विद इन थर्टी मिनट्स कवर हो जाता है, तो आपको ज़्यादा टाइम देने की भी ज़रूरत नहीं है। एंड जैसे हमारा फोर टू फाइव डेज के अंदर सभी सिलेबस कवर होता है, उसके जस्ट बाद मैं आपके लिए कुछ फिफ्टीन, वेट सेकेंड, फाइव क्यों नहीं लिखा जा रहा है, ओके, फिफ्टीन फुल सिलेबस टेस्ट, मतलब क्या एफ एस टी लाने वालों बेटा, जो कि आपको फिजिक्स केमिस्ट्री Biology खास करके, ठीक है, सभी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से मिल जाएगी। अगर अच्छे से देखोगे मेरे साथ सॉल्व करोगे बेटा तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। तो यस, स्टे ट्यून्ड, यहाँ पर देखना। एंड टेलीग्राम पर इसके नोट्स मिल जाएंगे। नहीं नहीं रुको रुको, टेलीग्राम पर नोट्स नहीं है, इसके नोट्स आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। एप्लीकेशन का नाम है YouTube के नाम की तरह Vaibhav Deshmukh neet। तो जल्दी से जाओ एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, एप्लीकेशन पर ही नोट्स मिलेंगे, दूसरी जगह पर नहीं मिल सकते, ठीक है। बस एप्लीकेशन पर ये सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे। तो चलो जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ कल, आ, मतलब आज एक्चुअली, ठीक है, दोपहर को दो बजे। Bye bye, take care.